नमस्कार मैं हूँ अबिनाश और आप देख रहें दाचोपाल नए ट्रैफिक नियमों के लागू होने के बाद सही कई जगों पर बवाल मचे कुछ ने अपनी गाड़ी फूंक दी तो कुछ ने गाड़ी ही पुलिस को सौप दी उनका कहना था कि जितना गाड़ी का दाम नहीं है उससे ज़्यादा का तो चालान हो गया है खेर इस समय आप तक कई खबरें ऐसी पहुँच रहे होंगी कि जूता नहीं पहना तो चालान हो गया हाफशट पहनी तो चालान होगा हेलमेट पहना है तो भी चालान आपका कटेगा ही इस तरह की ना जाने कितनी खबरें और मीडिया रिपोर्ट्स आप तक आती होंगी इसे देखकर पहली नजर में तो आप भी कन्फ्यूज हो ही गये होंगे लेकिन अब परिवन मंतरी नितिन गटकरी ने ऐसी मीडिया संस्थानों और रिपोर्ट्स की खिलाप नाराजगी दिखाई और दुख जताया है कि कैसे देश में मीडिया कर्मी किस तरह से लोगों को नए मोटर वीकल एड को लेकर गुमराह कर रहे हैं दरसल सोशल मीडिया पर ट्वीट करते हुए परिवन मंतरी नितिन गटकरी ने कहा कि मुझे खेद है आज फिर हमारे मीडिया की कुछ मित्रों ने सडक सुरक्षा कानून जैसे गंभीर विशे का मजाग बनाया है मेरा सबसे आहवान है लोगों की जिन्दगी से जोड़ी इस गंभीर मसले पर इस प्रकार गलत जानकारी फैला कर लोगों में भरमना पैदा करें अब उन्होंने ऐसा क्यों कहा इसके पीछे भी कारण है दरसल इसी ट्वीट के साथ नितिन गटकरी ने एक तस्बीर भी साजा की ये तस्बीर एक जानी मानी मीडिया हाउस की वेबसाइट की है इस वेबसाइट पर एक आर्टकल लिखा गया था जिसकी हेडिक में लिखा गया था कि ड्राइविंग के वक्त अगर नहीं पहनी फुल बाह की शट तो कट सकता है चालान ये खबर पूरी तरह जूठी थी ऐसा कोई कानून है ही नहीं हाला कि जब नितिन गड़करी ने इसे ट्वीटर पर साजा किया तो मीडिया कमपणी ने इसे तुरंत अपनी वेबसाइट से हटा लिया लेकिन ऐसे ना जाने के तिने आर्टिकल सोशल मीडिया पर घूम रहे हैं जो लोगों को भरमित करते हैं और गुमराह करते हैं इसी तरह की एक खबर और भरमित तरीके से फैलाई गी कि अगर आपके पास हेलमेट है तो भी आपका चालान कटेगा इस तरह की हेडिंग कई मीडिया कमपणी ने चलाया इससे लोग कन्फ्यूज हो गए कि आखिरकार ये क्या हो रहा है हमारे पास हेलमेट होने के वावजुद हमारा चालान क्यों कटेगा हलाकि इसके पीछे की असिलियत कुछ और थी दरसल इस बात को तो आप जानती होंगे कि लोग चालान से बचने के लिए किस किस तरह के हेलमेट का प्रियोग करते हैं कोई इंजीनियर वाले हलमेट लगा लेता है तो कोई 100-200 का हलमेट खरिद कर अपने सर में रख लेता है जिससे की सर पर हलमेट लगा रहे और पुलिस उनका चालान ना काटे इस तरह के हलमेट पहनने का क्या फायदा कोई फायदा नहीं होता क्योंकि उनकी कौल्टीस लायक होती ही नहीं कि वो आपकी सुरक्षा कर सकें आपको किसी दुरगटना से बचा सकें इसलिए कानून में प्राउधान किया गया कि आपको हेलमेट भी उच्च गुरवत्ता वाली ही लेनी है वो इंजीनियर वाली हेलमेट अब नहीं चलेगी अगर आप अभी लोकल यानी बिना आईसाई मार्क वाला हेलमेट इस्तिमाल कर रहे हैं तो उसे तुरंत किसी कचरे में फेक दीजिए क्योंकि अब तक आप इस हेलमेट को सिर्फ चालान से बचने के लिए पहन रहे थे लेकिन नए कानून के तहट बिना मार्क वाले हेलमेट पहनने पर उतना ही चालान लगेगा जितना की बिना हेलमेट पहनने पर लगता था इसलिए आगे से आप हेलमेट हमेशा ऐसाई मार्क वाले ही खरी दें अब आप इस बात का ध्यान रखे कि Motor Vehicle Act में बदलाओ आपके लिए क्या गया है आपकी सुरक्षा के लिए क्या गया है ना कि आपको परिशान करने के लिए तो आपको भी नए नियमों के मुताबित गाली चलानी चाहिए नए नियमों का पालन करना चाहिए अगर आप नियम करके जरू बताइए हुआ है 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 हाँ है है है